हेलो फ्रेंज वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल केडी आर्ट एंड क्राफ्ट आज हम बाटर केंडल बना कर त्यार करेंगे आप देख सकते हैं कितनी सुन्दर लग रही है आप भी ऐसे घर पे असानी से इनको बना सकते हो किसी भी फंक्शन बार्डे या पार्टी में आ को पसंद आएगा वीडियो को लास तक जरूर देखिए और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर कीजिए और कमेंट करके बताएए वीडियो कैसी लगी अगर आप हमारे चैनल को पहले बार देख रहे हैं तो चैनल को सस्क्राइब कीजिए और साथी में बैल आइ इसको बनाने के लिए समान हमें घर पे ही मिल जाता है तो आउ शुरू करते हैं हमने तीन गलास लिए हैं और दो कोटोरी लिए काचकी सबसे पहले हम जे मोति की माला लेंगे और एक गलासमन को डाल देगे और इसमें हम पानी डाल देगे और दोसरे गलास में हम पानी डालेंगे इसमें हम फूर कलर मिक्स करनेंगे इसमें हम कलर कत्रन डालेंगे एक गलास में हम फूर डाल देंगे अब इसमें हम पानी डालेंगे एक कटोरी में हम जे मोति डाल देंगे अब इसमें हम पानी डालेंगे हमने गोल्डन स्पार्कल ली है यह असाने से हमें शॉप से मिल जाती है इसके अंदर हम गोल्डन स्पार्कल डालेंगे यह हमने अलग अलग तरह के स्तारे लिए है यह कटोरी में हम स्तारे डाल देंगे इस तरह ऐसे हमने इनको सजा लिया है यह हमने मोटा प्लास्टिक का एक तुकडा लिया है इसको हम राउंड शेव में काट लेंगे इसको पहले हम हाफ में काट ले देंगे इसको हम राउंड शेव में काट लिए इस तरह से हमने इसको काट लिया है अब इसके सेंटर में हम एक शेद कर लेंगे इस तरह से हमने इसके अंदर शेद कर लिया है वो चाहे तो आप कैची से कर सकते हैं या फिर आप किसी चीज को गर्म करके इसके अंदर शेद कर सकते हैं यह हमने पांच पीस त्यार कर लिए है यह हमने कॉटन लिए है इसकी हम बत्ती बना लेंगे आप जाये थो बजार से बनी बत्ती का दूर इस्तेमाल कर सकते हैं उसतर नहीं से पांच पासल बत्ती यां बना लेंगे बत्ती को हम इसी शेघ निकालनेगे इस तरह से इस तरह से पीस प्सक्राइबंगे आंस धों बत्तियों को फेलास्टिक नदर से निकालने ये यह मस्टड精 सुर्द एंड़िए है आप कोई भी भी खाने वाला ओयल लूज कर सकती हैं कर सकती हैं कर सकती हैं इस तरह से आप देख सकती हैं यह कितना सुंदर लग रहा है आप भी इसी तरह से घर पे ऐसे डेकुरेट कर सकती हैं आप अपने बच्चों के वर्डे पार्टी पे ऐसे खुबसुर डेकुरेशन कर सकती हैं हमारी वाटल केंडल बन कर तेयार है वीडियो को लास तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद कर दो